मेरी वीडियो डायरेक्ट पाने के लिए सब्सक्राइब ऑप्शन पर क्लिक करें और मेरे साथ अपडेट रहने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें। स्वागत है दोस्तों आप सबका मेरे इस चैनल में। मैंने बीच में वीडियो छोड़ दिया था पिछला वाला, माफी चाहूंगा उसके लिए, लेकिन जैसा कि मैं आपको उसमें बता ही चुका हूं, क्लेरिफिकेशन दे चुका हूं कि मैंने क्यों छोड़ा। हालांकि मैं इसको बढ़ा सकता था, पर मैंने कहा एक बार ऐसा करके देखते हैं ताकि आपको उन लोगों को ये एहसास हो कि पूरी बात नहीं करने से कितना बड़ा खलल पड़ता है। तो दोस्तों मैं आगे की बात जारी रखता हूं और ये उन लोगों की जिंदगी का सवाल है जिन्हों जो लोग इस परिस्थिति से गुजर रहे हैं या आने वाले दिनों में अपने रिश्ते को मुकम्मल होते देखेंगे तो कहीं ना कहीं ऐसी परेशानी का डर डर से चिंतित तो नहीं है, यानी कितना सफल होगा ये डर हमेशा सताता रहता है लव मैरिज का कि क्या होगा। तो आज ईश्वर से मैं प्रार्थना करूंगा इस वीडियो को देखने वाला किसी भी धर्म का हो उसे सद्बुद्धि देना। शांत शादी करने से पहले एक बार जरूर अपनी कुंडली पर नजर डालें या किसी विद्वान को दिखाकर अपनी अपने पार्टनर की, जीवन साथी की, दोनों की शादी के बाद होने वाली स्थिति या सामंजस्य का अवलोकन करवा लें, क्योंकि आधी जिंदगी तो जैसे तैसे गुजर गई मजे से, पेरेंट्स के साथ में थे इसलिए कुछ पता नहीं चला, लेकिन आगे का जो आधा जीवन है उसको जीने में अब हो सकता है परेशानी आ जाए। लेकिन ईश्वर से दुआ है वो आप लोगों को ऐसी परेशानी ना भेजे, लेकिन कुंडलियों में अगर योग हुए तो फिर कोई कुछ नहीं कर सकता। इसीलिए ये वीडियो है, क्योंकि दोस्तों एक बात बताऊं मैं आपको, जिंदगी जो है एक ही शॉट में सब कुछ करना होता है, क्योंकि यहां रीटेक का कोई मौका नहीं मिलता है जैसा कि फिल्मों में मिलता है। इसलिए यहां तो वन शॉट में आपको जिंदगी का सही फैसला लेना है, बाद में इंसान रेस से ही बाहर हो जाता है। और ये जो रेस में नहीं है ना लोग, उनका तो इस दुनिया में कोई वजूद ही नहीं है। तो दोस्तों जानते हैं कौन सी परिस्थिति हो सकती है। सबसे पहले राशि चार्ट और कुंडली आपके सामने ड्रॉ कर लेते हैं। तो दोस्तों ये है आपके सामने कुंडली और राशि चार्ट। तो हमें क्या क्या देखना है इसमें, तो आप पहले वाले वीडियोस देख चुके होंगे, मैं आपको फिर क्लियर कर दूं, मैं इसको पहले भी दिखा चुका हूं। तो इस पहला नंबर का वीडियो था, यानी फर्स्ट पार्ट था ये लव वाला, तो इसमें हमने ये वाला चीज देखी थी, यानी हमको देखना था इसमें पांचवें घर और पांचवें घर में बैठी हुई जो राशि है उसकी स्थिति, और उसके साथ ही हमको यहां देखना था लव और जो मैरिज होती है, अरेंज मैरिज या कोई सी भी, उसमें सातवां घर। तो आज इन दोनों का ही कनेक्शंस मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूं कि किस प्रकार से हमको हमारी इसमें बातचीत करनी है, किस प्रकार से हमें किसको क्या देखना है। तो ये पांचवा और सातवां घर, यानी आपको ये कुछ कनेक्शन मैं इनका बना देता हूं ताकि आपको पता चले। तो इन दोनों से आप ये देखना है कि किस प्रकार की स्थिति होगी।
तो सबसे पहले हमें ये चीज चेक करनी है। कुछ पॉइंट्स मैं आपको इसके अंदर बताऊंगा जिसमें कुछ खराब पॉइंट होंगे, कुछ अच्छे पॉइंट होंगे, कुछ नॉर्मल होंगे। सारी स्थिति क्लियर हो जाएगी कि कौन इंसान को कैसे शादी करनी चाहिए। तो सर्वप्रथम हम जानते हैं कि यदि पांचवा और सातवां घर का मालिक, हम सबसे पहले इसमें एक लग्न लेते हैं कि किस लग्न की ये कुंडली है, तो हम इसके अंदर नंबर लिखते हैं चौथा, एक से लेकर के बारह तक आप कोई भी लिख सकते हैं, यानी अगर एक लिखेंगे तो मेष लग्न की कुंडली हो जाएगी और उसमें पांचवा और सातवां जो मालिक होगा तो आप देख सकते हैं एक में पांचवा होता है सूर्य और सातवां होता है शुक्र। इसी तरीके से दो की बात करता हूं तो एक एक घर बढ़ते जाएंगे, उसमें कन्या आ जाएगा और वृश्चिक हो जाएगा पांचवा और सातवां क्रमशः, और बुध और उसके अंदर मंगल हो जाएंगे। मगर हम इसमें एक एग्जाम्पल के लिए ले रहे हैं चौथे नंबर की कुंडली, और चौथे नंबर का मतलब हो गया यहां पर आएगा आठ और यहां पर आएगा दस। इसको हमें समझना है कि किस प्रकार से ये होगा। तो यदि पंचमेश और सप्तमेश की स्थिति या तो जोड़े में या अलग-अलग कैसे भी करके इन घरों में है, किन घरों में है, तो हम उनकी बात कर लेते हैं आज। सबसे पहले छह, आठ और बारह की देखिए। यदि पंचमेश की स्थिति छठे घर में है तो ऐसा इंसान, चाहे लड़का हो या लड़की, ये जिद से शादी तो कर लेंगे, परंतु बाद में तकलीफों के अलावा इनको कुछ भी हाथ नहीं लगेगा, कभी सुखी नहीं रह पाएंगे और बीमारियां लग सकती है ढेर प्रकार की। शत्रु बनेंगे इनके घर वाले इस शादी को करने की वजह से, हो सकता है जिसकी वजह से जिंदगी भर वो लोग इनसे बात भी नहीं करें। अब देखते हैं आठवें घर में यदि हो तो क्या होगा। यदि पंचमेश और सप्तमेश युति बना करके बैठे हो आठवें घर में, तो मानसिक अशांति इनके हमेशा बनी रहेगी। संतान सुख तो भूल जाइए, बहुत ही रेयर केस में आएगा, अदरवाइज संतान सुख से ये वंचित रहेंगे। पति पत्नी में अंडरस्टैंडिंग की भारी कमी मिलेगी, जिसकी वजह से हो सकता है बात बात में लड़ाइयां हो जाएं इनके बीच में। अब देखते हैं बारहवें घर में हो तो क्या होगा। जिद से शादी करेगा ये ऐसा इंसान यदि बारहवें घर में ये दोनों युति बना करके बैठ जाएं, बारहवां घर का मतलब ये वाला आपके सामने दिख रहा है, तो ऐसा इंसान या तो लड़का या लड़की फिजूल खर्चे में विश्वास करेंगे, बहुत फिजूल खर्चा करेंगे, अलगाव की स्थिति आ जाएगी, माथे पर कर्जा होने की संभावना हो जाएगी, जिस वजह से सुख तो कभी इनके घर में प्रवेश ही नहीं करेगा। तो दोस्तों ये थी छह आठ बारह की कहानी। आप देख रहे होंगे इस वीडियो में या कहीं भी देख रहे होंगे तो छह आठ बारह घर सदैव खराब माने गए हैं। इनकी शांति कराए बगैर या इनका उपाय करे कराए बगैर किसी भी लव मैरिज को यदि किसी भी लव को यदि मैरिज में बदलते हैं तो भारी परेशानियां आने की संभावना यहां पर बनती है। तो ये थी दोस्तों इसके अंदर एक बात जो छठे आठवें और बारहवें घर से रिलेटेड थी। अब देखते हैं दूसरे नंबर की कंडीशन।
यदि पांचवें घर का मालिक यानी ये, अगर मैं यहाँ पे बात करूं तो यहां होंगे आपके जो है मंगल का घर है, यानी कि ये वृश्चिक राशि का घर है। यदि इसका स्वामी सातवें में चला जाए और सातवीं राशि, सातवें घर का मालिक इसके अंदर चला जाए तो प्रबल प्रेम विवाह की संभावनाएं हैं। हालांकि देखना बहुत जरूरी है अपने को कि कहीं कोई परेशानी तो नहीं होगी, उसके बाद ही इस शादी को प्रोसीड करना है। तो दोनों अलग-अलग बातें हैं, प्रबल संभावनाएं तो हैं, लेकिन सावधानी बरत ली जाए तो इस शादी के सक्सेस होने के योग हमें बनाने हैं। वो किस तरह से, वो कुंडली देखने और कुंडली विवेचन के बाद ही पता चलेगा। अब देखते हैं तीसरी परिस्थिति। कुंडली में दोनों का संबंध बने, यानी पांचवें और सातवें घर के मालिक का कहीं भी संबंध बन जाए, चाहे वो दृष्टि संबंध हो चाहे युति यानी जोड़ी के रूप में हो। मान लीजिए मंगल यहां बैठे हैं और शनि यहां बैठे हैं, तो दोनों का दृष्टि संबंध हो गया। बहुत अच्छी बात है ये, इसमें जो लव मैरिज होगी यानी होकर ही रहेगी, कोई रोक नहीं पाएगा। या कहीं पर भी आप मान लीजिए जैसे कि ये इस घर के अंदर दोनों युति बना करके बैठे हो, मंगल और शनि, तो भी यहां पर आपका ये काम लव मैरिज के अंदर तब्दील हो जाएगा। ये इसकी एक संभावना है, यानी ये युति आप समझ ही गए होंगे और ये वाली भी कंडीशन आप समझ गए होंगे। तो दोनों परिस्थितियों के अंदर ये लव मैरिज होगी। और इसको देखने में आप किसी विद्वान की मदद जरूर ले लीजिए यदि स्वयं नहीं देख पा रहे हो तो, क्योंकि आजकल आप देख रहे होंगे अदालतों में तलाक के केस डेंगू की बीमारी के जैसे बढ़ते जा रहे हैं और उसके मुख्य कारणों में एक शादी से पहले कुंडली विवेचन या मिलान नहीं करवाना है। जरूरी नहीं है कि लव मैरिज में ही ऐसा हो, अरेंज मैरिज में भी यही हाल हो रहा है। लेकिन उस परिस्थिति में थोड़ा सा यह है कि लड़के और लड़की दोनों को घर वालों का सपोर्ट थोड़ा ज्यादा मिलता है, यानी कि लव मैरिज में जो होती है परिस्थितियां वो थोड़ी तकलीफ देती है, क्योंकि उस समय इंसान अकेला हो जाता है। और देखिए कंडीशन कैसी भी हो, लव या अरेंज, अच्छा है कि कल जो परेशानी आने वाली है या कल कोई हम पे उल्टा आरोप लगाए कि तुमने ही किया है और तुम ही सजा भुगतो, तो उस दिन का इलाज यदि आज ही कर लें तो कुंडली तो देखो बदल नहीं जाएगी, लेकिन उसमें से कुछ इलाज जरूर निकल जाएगा जो हमें इस तकलीफ में पड़ने से बचा सकता है। क्योंकि कहा जाता है कि कुंडली दिखाने में ए, कुछ हो ना हो, समस्या का समाधान कहीं ना कहीं से निकल करके जरूर आता है। तो दोस्तों ये उद्देश्य सिर्फ इतना सा है कि घर बनने की जो शुरुआत है उसकी नींव ही अगर कमजोर रह गई, यदि लव मैरिज में प्रॉब्लम शुरू से ही स्टार्ट है, कुंडली के देखने की कंडीशन पे पता चलता है कि वो किस कदर आगे शादी निभेगी या नहीं निभेगी, तो क्यों ना उसका इलाज एक बार पहले ही कर लिया जाए। शादी वैसे भी करनी है और ऐसे भी करनी है, लेकिन कोई इलाज करके करेंगे तो शादी में सुख आने की चांसेस ज्यादा बढ़ जाती है। इसलिए कभी गलती से भी गलती मत कीजिए, पंचमेश और सप्तमेश की स्थिति का आकलन किए बगैर शादी करने का फैसला लेते हैं तो बहुत जल्दबाजी होगी। इसलिए इनका आकलन करे बगैर शादी करने की गलती कभी भी नहीं करनी है। अब देखते हैं कुछ और परिस्थितियां। पंचमेश और सप्तमेश नीच राशि में नहीं होने चाहिए। अब हमारे यहाँ में मंगल और शनि जो है पंचमेश और सप्तमेश है, तो मंगल जो है कर्क में नीच के होते हैं, किसी भी हालत में वो यहां नहीं बैठे होने चाहिए। यदि यहां बैठे हैं तो इस शादी को सफल होना बहुत ही मुश्किल है, बल्कि असंभव सा है। और यदि शनि अगर जो कि है मेष में, यानी एक नंबर जहां लिखा होगा, तो एक नंबर देखिए आपके सामने इस राशि के अनुसार ग्यारह, बारह और एक, एक नंबर यहां आएगा इस जगह पे, यानी दसवें घर में नहीं बैठे होने चाहिए, अन्यथा इसमें बहुत बड़ी परेशानी हो सकती है। इस चीज को जरा संभल करके फिर अप्लाई करें। पांचवा पॉइंट, पंचमेश और सप्तमेश यानी मंगल और शनि जीरो से एक डिग्री या उनतीस से तीस डिग्री के बीच में नहीं होने चाहिए, वरना ऐसी शादियों के सफल होने की संभावनाएं खत्म सी हो जाती है। और यदि फिर भी मजबूरी है करना ऐसी शादी को, तो सर्वप्रथम कम से कम शादी से छह महीने पहले से इन दोनों का एक्टिवेशन बहुत जरूरी है। इनके रत्न पहनाकर इनको एक्टिवेट करना अनिवार्य है, अन्यथा ये आपको आगे बहुत परेशानियां देंगे। छठा पॉइंट, दोनों में से कोई भी अस्त नहीं होने चाहिए। अस्त होने का मतलब है ये जहां कहीं भी बैठे हो उनके साथ में सूर्य नहीं होने चाहिए, और यदि सूर्य है तो कम से कम बारह डिग्री से पंद्रह डिग्री का अंतर इनके अंदर होना चाहिए। यदि ये नहीं है तो ये अस्त हो जाएंगे और ये सबसे बड़ी क्लेश की वजह बनती है पति पत्नी के बीच में। तो इस चीज का बहुत विशेष सावधानी से हमको ध्यान रखना है। अब कुछ पॉइंट ऐसे भी है जिनका भी ध्यान रखना हमें बहुत जरूरी है। जैसा कि नवा घर जो होता है दोस्तों, ये नवा घर जो होता है इसके बारे में भी लव मैरिज के रिगार्डिंग कुछ देखा जाता है, क्योंकि यह लग्न से पांचवा घर और पांचवें से फिर पांचवा घर है, यानी इससे पांचवा और पांचवें से फिर पांचवा है, तो ये भी Love affair के अंदर मदद करता है। Love affair को शादी में किस तरह का रोल रहेगा उसके बारे में भी इससे पता चलता है। तो इसके भी कुछ पॉइंट्स हैं। छह आठ बारह घर में नहीं हो नवे घर का मालिक, और इसके साथ में पांचवें और सातवें घर के मालिक का भी ध्यान रखना है, वो भी नवे घर में नहीं होना चाहिए। वैसे मैं वो पहले क्लियर कर चुका हूं डिटेल में, लेकिन इसी के साथ में ये भी हमें विशेष ध्यान रखना है। आठवां पॉइंट, नवे घर का मालिक यदि पांचवें या सातवें घर में आ जाए, यानी ये उठ करके यहां आ जाए या यहां आ जाए, तो भी लव मैरिज की बहुत अच्छी संभावनाएं बनती है। और अगर बाकी परिस्थितियां अनुकूल है तो ऐसा विवाह अच्छा माना जाता है, यानी उसमें परेशानी आने के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। दोस्तों ये सब बातें इसलिए आज आपको बताना जरूरी है, या अगर जो कोई जीवन में प्रवेश कर रहा है यानी गृहस्थ जीवन में, तो किसी पति पत्नी के रिश्ते जब डिस्टर्ब हो जाते हैं तो केवल वो दोनों ही डिस्टर्ब नहीं होते, बल्कि दो दो परिवार और उनके क्लोज रिलेशन भी डिस्टर्ब होते हैं। जैसे आपका परिवार या मतलब जिस इंसान की बात कर रहे हैं उसका परिवार, उसकी बहनें, उसका उन बहनों का ससुराल, भाई या उनका ससुराल, मामा, चाचा, और ये सब कुछ डिस्टर्ब हो सकता है। यदि कानूनी पचड़े में फंस जाए तो हवालात तक के दर्शन हो जाते हैं। उन रिश्तेदारों का मतलब आपके घर ज्यादा आना जाना होता है और ऐसा होना आप सबको उनसे दूर कर देगा। कुछ समय पहले तक कानून कुछ इस तरह के थे, पर अब थोड़ी जांच पड़ताल के बाद ही कार्रवाई होती है, ऐसे निर्देश मिले हैं। लेकिन मसला अब भी इतना आसान नहीं है। मानसिक शांति को खत्म करने के लिए तो पुलिस, वकील, हवालात, कोर्ट शब्द जैसे ये जो शब्द हैं यही काफी है। फिर इस दौर से गुजरना तो नरक की यात्रा के समान है, क्योंकि आपने भी अपने आसपास किसी भी परिवार को ऐसी यातना भुगतते हुए जरूर देखा होगा, क्योंकि ये आम बात हो गई है। कोर्ट में देखिए आप, हजारों केस पेंडिंग पड़े हैं तलाक के विशेष मामले, यानी कई बार तो उनसे निवेदन किया जाता है कि आपस में सुलझा लो, लेकिन ये स्थितियां इतनी गंभीर हो जाती है कि ये आपस में सुलझने वाली होती नहीं है। इसलिए इनके चक्कर काटते काटते आदमी खुद चक्कर में पड़ जाता है। यानी कई लोगों की तो स्थिति इतनी दयनीय हो जाती है, मानसिक रूप से पागल तक हो जाते हैं और कुछ ने आत्महत्या के कदम भी उठाए हैं। इसलिए मेरा जोर इस वीडियो को बनाने का यह है कि कुंडली में ये बातें अवश्य देखें जो आपको बताई है, और या फिर खुद नहीं देख पा रहे तो किसी विद्वान की मदद लें ताकि वो आपको सही मार्गदर्शन दे सके। कुछ और बातें देखिए, पांचवें और सातवें घर में से किसी में भी नीच राशि ग्रह की प्लेसमेंट नहीं होनी चाहिए। यानी इस लगन की बात करें तो यहां राशि है आठवीं, और आठवीं का मतलब आप देख सकते हैं वृश्चिक राशि है, और वृश्चिक राशि में जो है चंद्र नीच के हो जाते हैं, तो यहां किसी भी हालत में चंद्र नहीं होने चाहिए। और यहां है मकर राशि सातवें घर में, तो यहां गुरु की प्लेसमेंट किसी भी हालत में नहीं होनी चाहिए, अन्यथा इस इंसान का जीवन बहुत बुरी तरह से दूभर हो जाएगा, उसका जीना बहुत परेशानी वाली बात इसके अंदर हो जाती है। तो दोस्तों ये थी कुछ कंडीशंस आपके सामने जिससे कि परेशानियों की एक झलक नजर आती है कि इस इंसान के जीवन में परेशानियां आ सकती है। अब मैं आपको कुछ ऐसी परिस्थितियां बताता हूं, अगर ये वाली सिचुएशन है तो इस इंसान की लव मैरिज बहुत कामयाब होगी और उसमें उसको बहुत ज्यादा फायदा भी होगा, यानी आगे नाम भी कमाएगा और घर वाले भी खुश रहेंगे और जैसा वो अपने जीवन में चाह रहा है वो सब कुछ इसके अंदर मिलेगा। तो देखते हैं कुछ कंडीशंस। ये फेवरेबल कंडीशंस यानी अनुकूल परिस्थितियों में पहली कंडीशन है, यदि पांचवें और सातवें का मालिक, यानी पांचवें और सातवें का मालिक आपने देख रहे हैं मंगल और शनि यदि अपनी उच्च राशियों में बैठे तो मंगल की जो उच्च राशि है दोस्तों वो है मकर, और मकर होगा यहां पर ग्यारह नंबर पे, और सॉरी दस नंबर पे ही ये मकर हो जाएगा। यानी यहां तो राशि परिवर्तन वाली बात भी आपके सामने आ गई। और यदि शनिदेव तुला में बैठे हों तो तुला कहां पर होगी आप देखिए, तुला होगी सातवें नंबर पे, तो सातवां नंबर दोस्तों ये है इनके लिए। अब ये बहुत बेहतरीन परिस्थितियों के अंदर है, अगर ऐसा होता है इस कंडीशन में तो मान के चलिए ये शादी न केवल कामयाब होगी बल्कि परिवार में मान सम्मान भी दिलाएगी ऐसे लोगों को। अब देखते हैं दूसरी परिस्थिति।
पांचवें और सातवें का मालिक यदि केंद्र में आ जाए और अगर साथ में डिग्री भी अच्छी हो तो ये तो फिर सोने पे सुहागे वाली बात है, यानी इन चारों घरों में ये कहीं बैठ जाएं, अगर आमने सामने बैठ जाए तो बहुत अच्छी बात है, युति संबंध बन जाएगा, लव मैरिज होगी ही होगी। और अगर यहाँ दोनों बैठ जाएं या आगे पीछे इन घरों में बैठ जाएं, केंद्र के ही घर जो हैं, तो भी बहुत अच्छी परिस्थितियां होगी, यानी गुड कंडीशंस में इनको माना जाएगा। तीसरी परिस्थिति, यदि दोनों यानी पांचवें या सातवें घर के मालिक पंचमेश सप्तमेश यदि केंद्र या त्रिकोण में आ जाए, यानी मान लीजिए एक केंद्र में आ जाए, एक त्रिकोण में आ जाए, इधर आ जाए, तो भी ये बहुत अच्छी परिस्थिति है। बस खाली ध्यान रखना है कि वो नीच के ना हो जाए, तो ये भी गुड कंडीशंस के अंदर शामिल होती है। यदि पांचवें का मालिक पांचवें का मालिक उठ करके नौवें में आ जाए तो ये भी बहुत अच्छी बात होती है, बहुत कामयाबी मिलती है इस सिचुएशन में। तो दोस्तों ये थी कुंडली के अंदर किस प्रकार से क्या परिस्थिति बननी है, उससे आपको क्या फायदा होगा या घाटा होगा। लेकिन यहां आपके लिए एक और इंपॉर्टेंट बात है, ये सावधानी रखने वाली बात यह है कि पांचवें को एक्टिवेट एक्टिवेट किया जा सकता है इस कुंडली के अनुसार अपनी परिस्थिति बनाने के लिए लव मैरिज को सक्सेस और किस प्रकार से हमारे फेवरेबल कंडीशंस में लेकर के आना है। लेकिन सातवें घर को एक्टिवेट करने में बहुत समझदारी की जरूरत है, क्योंकि कई कुंडलियों में ये सामने वाला घर यानी यहां से सप्तमेश मारक होता है। अगर इसी कुंडली की बात करूं तो ये चंद्र लग्न की कुंडली में शनिदेव विराजमान है और ये इसके मारक है। यदि ये एक्टिवेट हो गए तो इस इंसान की जिंदगी के लिए भारी पड़ सकता है। इसलिए सारी परिस्थितियां देखने के बाद, विद्वान ज्योतिष से मिलने के बाद ही इस प्रकार के फैसले लिए जाने चाहिए, अन्यथा थोड़ी परेशानी हो सकती है। वीडियो थोड़ा लंबा हो गया है, माफी चाहूंगा, लेकिन जब तक मैं मेरी बात अंदर से आप लोगों को सही ढंग से समझा ना सकूं तब तक किसी भी वीडियो को बनाने का कोई फायदा नहीं है, क्योंकि मैं चाहता हूं कि आपको बात एक शॉट में एक तरीके से समझ में आनी चाहिए, तब किसी चीज को देखने सुनने का मजा है। अब ज्यादा बात नहीं करते हुए आपसे निवेदन चाहूंगा कि इजाजत दीजिए और नए मेहमान जो इस सीरीज को पूरा देख रहे हैं उनका बहुत बहुत तहे दिल से धन्यवाद। और इसी तरीके के वीडियो आगे भी चाहते हैं तो लाल कलर में सब्सक्राइबर लिखा हुआ है, उसे दबाते ही आप मेरे साथ जुड़ जाएंगे और आपको मेरे वीडियो मिलने लगेंगे अपडेट होते ही, यानी तुरंत पब्लिश होते ही। बस एक बेल आइकन का ऑप्शन और दबा दीजिए। इन वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है कमेंट के जरिए मैं जरूर पढ़ूंगा और इंतजार करूंगा आपके कमेंट्स का। लाइक और शेयर के बारे में आपका क्या विचार है वो आप स्वयं कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छे से टॉपिक के साथ में। Thank you very much.